नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से। दोस्तों साल का पहला चंद्र ग्रहण 5 मई 2023 शुक्रवार को रात आठ बजकर के पैंतालीस मिनट में लगने जा रहा है, जो कि इसकी समाप्ति तिथि जो रहेंगे वह दोस्तों रात एक बजे, अर्थात दोस्तों 6 मई 2023 रात शनिवार एक बजे इनके समाप्ति तिथि होगा। दोस्तों साल का पहला चंद्र ग्रहण वैशाख पूर्णिमा यानी कि बुद्ध पूर्णिमा पर लगने जा रहा है। और दोस्तों बुद्ध पूर्णिमा का हमारे हिंदू धर्म में बहुत बड़ा महत्वपूर्ण स्थान है। अगर वैज्ञानिक दृष्टि से देखें तो चंद्र ग्रहण तब होता है जब पृथ्वी और चंद्रमा इस सूर्य के बीच में आ जाता है, और पुराणों के अनुसार जब राहु चंद्रमा को ग्रसित करते हैं तब चंद्र ग्रहण का संयोग बनता है। सूर्य और चंद्र ग्रहण से पहले सूतक काल लगता है। चंद्र ग्रहण से पहले लगने वाले सूतक काल की अवधि को अशुभ माना जाता है। तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को सारी जानकारी बताऊंगा कि दोस्तों किस प्रकार के चंद्र ग्रहण लगने जा रही है, इस चंद्र ग्रहण के दौरान आपको क्या करना चाहिए, उसे मैं हर वीडियो में बोलता हूं। और जितने भी चंद्र ग्रहण चाहे सूर्य ग्रहण संबंधी अपने चैनल में जानकारी बताएं, उसमें मैं आप लोगों को बिल्कुल ही बोलता हूं कि चंद्र ग्रहण के दौरान बिल्कुल ही हमें घर के बाहर नहीं निकलना चाहिए। अब ऐसा क्यों नहीं करना चाहिए, क्योंकि इसके पहले भी मैं पूर्व जानकारी बता चुका हूं। चंद्र ग्रहण के समय पाताल लोक में रहने वाली जितने भी निशाचरी शक्ति होती हैं, संसार में जितने भी निशाचरी शक्ति हैं, डाकनी, शाकनी, यक्षिणी, पिशाचनी, ये जितने भी नकारात्मक शक्ति है बहुत ही हावी हो जाते हैं। और ये पृथ्वी लोक पर, क्योंकि पृथ्वी लोक हमारे बहुत ही नजदीक हैं, इन जितने भी नकारात्मक शक्ति हैं, चंडालनी है, पाताल लोक से बहुत ही हमारे जो पृथ्वी लोक है निकट हैं। इसलिए दोस्तों जितने भी नकारात्मक शक्ति हैं सब घूमने के लिए पृथ्वी लोक पर आती हैं और ये चंद्र ग्रहण के समय में स्वतंत्र होती हैं, इसलिए ये किसी को भी नुकसान पहुंचा सकती हैं, किसी के जान, किसी के मान, किसी के कुछ भी चीजों के नुकसान कर सकते हैं। इसलिए चंद्र ग्रहण के समय में कभी भी जब भी आपको ज्यादा किसी काम की जरूरत हो तभी जाना था, चंद्र ग्रहण के समय में घर से बाहर नहीं निकलना चाहिए। हमने अधिकतर अपने जीवन में बहुत सारे लोगों को चंद्र ग्रहण के चपेट में हमने देखे हैं, बहुत से लोग चंद्र ग्रहण के चपेट में आ जाते हैं। तो इसलिए कोशिश करें जब चंद्र ग्रहण लगे तो ग्रहण के दौरान आप अपने घर में रहें, घर के बाहर न निकले। घर के बाहर निकलते तो नकारात्मक शक्ति चपेट में ले लेते हैं और ग्रहण की जो, ग्रहण की जो रोशनी है चंद्र ग्रहण को, वो आपके ऊपर में नहीं पड़ना चाहिए, अन्यथा आप जो है जल्दी बीमार हो सकते हैं, कमजोर हो सकते हैं। तो ये जो चंद्र ग्रहण लगने जा रहे हैं इसके कुल अवधि रहेंगे चार घंटे पंद्रह मिनट और चौंतीस सेकेंड। ये उपछाया चंद्र ग्रहण रहेगा, यानी कि चंद्रमा पर पृथ्वी की छाया सिर्फ एक तरफ से रहेंगे।
दोस्तों ये जो चंद्र ग्रहण है, आप इसे यूरोप है, एशिया है, ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया है, अफ्रीका है, अंटार्कटिका है, यहाँ पे बहुत आसानी से देख सकते हैं। हिंद महासागर पे भी आप इसे देख सकते हैं, लेकिन भारतवर्ष में ये दिखाई नहीं देंगे। लेकिन हाँ, ये भारतवर्ष में दिखाई नहीं देंगे, लेकिन इसके पूर्ण प्रभाव भारत में रहेंगे और भारत में रहने वाले जो लोग हैं उनके राशि पर जरूर पड़ेंगे। मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा कि ये जो उपछाया चंद्र ग्रहण है कैसे लगते हैं। जब चंद्र पर पृथ्वी की छाया ना पड़ करके उपछाया पड़ती है तो इसे उपछाया चंद्र ग्रहण कहा जाता है। दरअसल ग्रहण लगने से पहले चंद्रमा पृथ्वी की उपछाया में प्रवेश करते हैं, जिसे चंद्र मालिन्य कहते हैं। इसके बाद चांद पृथ्वी की वास्तविक छाया भूभाग में प्रवेश करता है, लेकिन कई बार चंद्रमा उपछाया में ही प्रवेश करके उपछाया शंकु से ही बाहर निकल करके आ जाता है। ऐसे में उपछाया के समय में चंद्रमा की रोशनी में हल्का धुंधलापन होता है, चंद्रमा का रंग मटमैला हो जाता है, इसे हम जो है उपछाया चंद्र ग्रहण कहते हैं। तो इस दिन आप जो चंद्रमा को देखेंगे तो ये थोड़ा सा लाल मटमैला कलर की दिखाई देंगे। आप सब हमारे वीडियो को देख करके आए हैं कि एक रुपए के सिक्के का महा उपाय बताने जा रहा हूं। तो अगर आप जो चंद्र ग्रहण के दौरान ये महा उपाय करेंगे तो बिल्कुल ये आपके तकदीर को बदल करके रख देंगे, क्योंकि दोस्तों ग्रहण के समय में किए गए उपाय शीघ्र फलकारी होते हैं, अर्थात ये हंड्रेड परसेंट लाभ ही देते हैं। इसलिए मैं आप लोगों को बोलता हूं कि कोई मंत्र सिद्ध करना हो, कोई चौपाई सिद्ध करना हो, कोई यंत्र सिद्ध करना हो, या फिर कोई आपके पास तांत्रिक वस्तु है तो उसे आप सिद्ध करना चाहते हैं तो चंद्र ग्रहण के दौरान जरूर सिद्ध करें। चंद्र ग्रहण के दौरान अगर आप इसे चंद्रमा की रोशनी में या फिर चंद्र ग्रहण लगे उस समय अगर मंत्रों से जाप करते हो तो शीघ्र सिद्ध हो जाते हैं। आज मैं आप लोगों को एक रुपए सिक्के का महा उपाय बताने जा रहा हूं, जो कि आपके जन्मों की गरीबी को दूर कर देंगे। और गरीबी के साथ साथ दोस्तों ये सिक्के जब तक ये आपके पास में रहेंगे धन दौलत को चुंबक की तरह खींचने का काम करेंगे, अर्थात दोस्तों ये लक्ष्मी चाबी हो जाएंगे, सिद्ध चाबी हो जाएंगे और ये आपके दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की आपको खूब कराएंगे। जिस भी क्षेत्र में जाएंगे वहां पे आपको सफलता मिलेंगे। और इस सिक्के को आपको फिर खर्चा नहीं करना है, आपको अपने पास में रखना है। दिव्य महा उपाय बताने जा रहा हूं। दोस्तों अगर आप भी चाहते हैं कि इस प्रकार के प्राचीन ज्ञान की अमूल्य जानकारी आपको भी प्राप्त होते रहे तो दोस्तों आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर हमारे साथ जुड़ सकते हैं। और हाँ देखिए, चूंकि ये पूर्णिमा तिथि पड़ने जा रहे हैं, 5 मई को वैशाख पूर्णिमा है, इसे हम बुद्ध पूर्णिमा के नाम से जानते हैं। चूंकि दोस्तों पूर्णिमा पड़ने के कारण और ये वैशाख पूर्णिमा है और इस दिन वैशाख पूर्णिमा के साथ साथ इस दिन क्या है कि बौद्ध जी इस दिन जन्म लिए थे, इसलिए इसके प्रभाव बढ़ जाते हैं। कमेंट बॉक्स में जय माता लक्ष्मी जरूर लिखना, क्योंकि पूर्णिमा के दिन माता लक्ष्मी प्रत्येक मनुष्य के द्वार में आती हैं। आप माने या ना माने, माता लक्ष्मी प्रत्येक मनुष्य के द्वार में आती धन लेकर के। लेकिन हमें इस समय अपने घर के पट के दरवाजे को बंद नहीं करना चाहिए। जितना ज्यादा हो सके पूर्णिमा के दिन मंत्रों का जाप करें, ये बहुत ही ज्यादा फलकारी होता है। उपाय ध्यान से सुनिए।
तो आपको एक कटोरी गंगा जल लेना है, क्योंकि दोस्तों गंगा जल में राहु और केतु की कुदृष्टि नहीं लगती, उसके जितने भी दुष्प्रभाव हैं गंगा जल पर नहीं पड़ते, इसलिए गंगा जल को बहुत पवित्र माना जाता है। गंगा जल ही एक ऐसा महाजल है जो व्यक्ति को नर्क से स्वर्ग पहुंचाने का काम करते हैं। जीते जी यहाँ सुख देते हैं, देते हैं, मरने के बाद हमें मोक्ष की भी प्राप्ति कराते हैं। तो गंगा जल बहुत ही पवित्र होते हैं, हर दृष्टि से दोस्तों गंगा जल बहुत ही पवित्र होते हैं। तो एक कटोरी आपको गंगा जल लेना है, सूतक काल से पहले आपको ले लेना है, अर्थात नौ घंटा चंद्र ग्रहण लगने से नौ घंटा पहले आपको एक कटोरी गंगा जल लेना है। और इसमें आपको एक रुपए का सिक्का डालना है। एक रुपए का आपको इसमें जो एक कटोरी गंगा जल ली, इसमें आपको एक रुपए का सिक्का डालना है और आपको एक लाल वस्त्र लेना है, आपको एक लाल वस्त्र लेना है। अब उपाय ध्यान से सुनिए कैसा करना है। तो आप जो लाल वस्त्र लिए हैं उस लाल वस्त्र को दोस्तों चंद्रमा की रोशनी में रखना है और इस लाल वस्त्र के ऊपर में आपको एक कटोरी गंगा जल को रखना है और एक रुपए का सिक्का जो आप डाल करके रखें उसे रखना है। सिर्फ आपको चंद्रमा की रोशनी में आपको इसे छोड़ देना है, बाकी आपको सुबह इसका प्रयोग करना है। सुबह कैसा करना है, जब चंद्र ग्रहण समाप्त हो जाएंगे सुबह आपको स्नान ध्यान करने के बाद प्रातःकाल चंद्रमा की रोशनी में तो आपको इसे छोड़ देना है। सुबह से साफ पानी से धोना है और साफ पानी से धोने के बाद आपको इसे धूप का धुएं दिखाना है और इस सिक्के को माता लक्ष्मी के बीज मंत्र जप करके इस सिक्के को आपको अपने पास में रखना है, इसे खर्चा नहीं करना है। दोस्तों ये फिर धन खींचने का चाबी हो जाएंगे। इस प्रकार के जो सिक्के होते हैं चंद्र चंद्र ग्रहण के रोशनी में रखे गए सिक्के, ये फिर पूर्णिमा के दिन रखे गए सिक्के सिद्ध हो जाते हैं। दोस्तों पूर्णिमा तिथि के साथ साथ ये चंद्र ग्रहण, इसलिए ये सिक्के सिद्ध हो जाएंगे। इस सिक्के को आप अपने पर्स में, व्यापार स्थान में हमेशा रखिए, आप इसे अपने से अलग मत होने देना। दोस्तों ये आपको आपके किस्मत से ज्यादा धन ला करके देगा, यकीनन मानिए। ये सिक्के जब तक आपके पास में रहेंगे आपके दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की होगा। और दोस्तों ये सिक्के आपको किसी न किसी माध्यम से बहाने मरवा मरवा करके दसों दिशाओं से धन खींचने का काम करेंगे, अर्थात ये आपके लिए धन लाभ करेंगे। एक रुपए सिक्के का दूसरा प्रयोग सुनिए। तो चंद्र ग्रहण की रात में आपको आप अपने हाथ पैर को साफ एवं स्वच्छ धो लीजिए और एक एक आसन बिछा लीजिए, लाल कलर के एक आसन बिछा लीजिए, उसमें आप जो है बैठ जाइए। और आपको अपने घर के मंदिर में नहीं, आपको जो जहां पे आपको जगह मिल जाए या फिर आप जो अपने रूम में भी ये प्रयोग कर सकते हैं। तो आप लाल कलर के वस्त्र बिछा लीजिए, इसके ऊपर में आपको बैठ जाना है, आसनी बिठा लीजिए। और फिर आपको एक रुपए का सिक्का लेने, एक रुपए के सिक्के को आपको अपने हाथ में लेना और लक्ष्मी बीज मंत्र का जाप करना है। एक रुपए को एक रुपए का सिक्के लेकर के माता लक्ष्मी के बीज मंत्र का जाप करना है। ये बीज मंत्र जब चंद्र ग्रहण लग जाएंगे तो लगने के बाद कम से कम आपको तीन घंटे तक मैं जो बीज मंत्र बताऊंगा इस मंत्र को जपना है।
अगर चंद्र ग्रहण लगते हैं उस समय आप इस मंत्र को जपते हैं और चंद्र ग्रहण के समाप्त तक आप जो जपते हैं तो दोस्तों फिर सोने पे सुहागे। एक रुपए का सिक्के लेकर के माता लक्ष्मी के बीज मंत्र ओम श्रीम श्रिये नमः, ये माता लक्ष्मी के बीज मंत्र है धन खींचने का। ओम श्रीम श्रिये नमः, इस बीज मंत्र का जाप कीजिए। इसके आपको दोगुना फायदा मिलेंगे। पहला फायदे के पहला फायदे तो ये मंत्र सिद्ध हो जाएंगे। दूसरा फायदे कि सिक्के को रख करके इस मंत्र का जाप करेंगे तो जितने आप मंत्र का जाप करेंगे उतने ही ऊर्जा आपके सिक्के में चले जाएंगे और दोस्तों ये सिक्के जागृत हो जाएंगे। जिस प्रकार दोस्तों आप सभी को पता है कि मनुष्य तब इस संसार में चल सकता है जब उसके अंदर में प्राण हो। उसी प्रकार दोस्तों निर्जीव और सजीव ये दोनों वस्तु को चैतन्य करना जरूरी होता है। ग्रहण काल के समय में अगर आप मंत्र का जाप करते हैं चाहे किसी भी वस्तु को रख करके तो वो वस्तु सिद्ध हो जाते हैं। आपके मंत्र सिद्ध होते होते वो वस्तु सिद्ध हो जाते हैं। तो दोस्तों आप देखना आपके रखेंगे एक रुपए का सिक्का सिद्ध हो जाएंगे। फिर इसके आप प्रयोग जानती हैं कि इस एक रुपए के सिक्के को आप जो है गंगा जल से धो लेना और आप जो है लाल कलर के कपड़े में इसे बांध करके आप अपने पर्स में हमेशा रखिएगा, आप अपनी सी तिजोरी में हमेशा रखिएगा, व्यापार स्थान है वहां पे रखिएगा, निरंतर आपको तरक्की दि-, दि-, दिलाने का काम करेंगे। दोस्तों हम इस प्रकार के अच्छे अच्छे इसलिए उपाय बताते हैं दोस्तों ताकि हमारे ज्यादा से ज्यादा प्रयास रहते हैं कि लोगों की गरीबी मिटे, उनके अच्छे दिन आए। टोने टोटके दोस्तों वह सरल क्रिया है जो कि आपको कम समय में अत्यधिक लाभ कराते हैं। इसलिए ग्रहण के समय में अगर आप ये उपाय करेंगे तो ये आपको बहुत ज्यादा लाभ कराएंगे। दिन दुगनी रात चौगुनी आपकी तरक्की होगा। जिसे विश्वास है ये उपाय करें, जिसे विश्वास नहीं उपाय ना करें, क्योंकि दोस्तों विश्वास है तो आप पत्थर पे भगवान देख सकते हैं, विश्वास नहीं तो भगवान आपके सामने में खड़े हैं, वो भी पत्थर तुल्य होते हैं। तो टोने टोटके की दुनिया में विश्वास होना जरूरी है। तो दोस्तों आज की जानकारी बस इतने। वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों यारों में शेयर करिएगा। धन्यवाद, नमस्कार।